आज हम पढ़ेंगे डिफिशिएंसी ऑफ विटामिन। विटामिन की कमी से क्या क्या रोग हो जाते हैं क्या क्या बीमारी हो जाती है, ठीक है। तो इस साइड हमने टेबल सा बना दिया है, यहाँ लिख दिया हमने विटामिन, तो इस लाइन में हम विटामिन लिखते जाएंगे और डिफिशिएंसी और जो भी disease हो जाते हैं उनकी कमी से इस लाइन में लिखे हुए हैं और सोर्सेज हमें वो कहाँ से मिलता है, ठीक है। तो सबसे पहला विटामिन है vitamin A. Vitamin A जो होता है, vitamin A की कमी से क्या हो जाता है, नाइट ब्लाइंडनेस। क्या होता है, रात के टाइम, दिन में तो ठीक है थोड़ा बहुत, लेकिन रात के टाइम थोड़ी प्रॉब्लम हो जाती है, देखने में धुंधला दिखता है, धुंधला धुंधला, ठीक है। तो vitamin A की vitamin A की कमी से क्या होता है, नाइट ब्लाइंडनेस, ठीक है। और ये कहाँ से मिलता है हमें, कैरेट से, गाजर खाने से, एग से, पपाया से, फिश से, और जो भी ग्रीन लीफ वेजिटेबल्स होते हैं उसको खाने से हमें क्या vitamin A मिल जाता है, ठीक है। दूसरे पे हम चलते हैं तो वो होता है vitamin B. Vitamin B की कमी से जो हो जाता है डिफिशिएंसी और disease जो भी हो जाता है उसको हम बोलते हैं बेरी बेरी, ठीक है। इसमें क्या होता है, वेट लूज़ हो जाता है हमारा, वेट लूज़ हो जाता है और हमें वीक सा फील होता है, वीकनेस हो जाती है, वीकनेस हो जाती है बेरी बेरी से ये हो जाता है। तो हमें vitamin B कहाँ से मिलता है, vitamin B हमको मिलता है पाइनएप्पल हो गया, पीस मटर हो गया, मीट हो गया, एग हो गया, नट हो गया, इनसे हमें vitamin B मिल जाता है। अब नेक्स्ट पे चलते हैं तो ये होता है vitamin C. Vitamin C vitamin C की कमी से क्या होता है, disease हो जाता है स्कर्वी। स्कर्वी में क्या होता है, स्कर्वी में हो जाता है ब्लीडिंग गम, हमारे मसूड़ों से खून निकलने लगता है, ठीक है, मसूड़े में से खून निकलने लगता है, उसको बोलते हैं ब्लीडिंग गम, ठीक है, उसमें स्कर्वी हो जाता है। और तो अब ये vitamin C हमको कहाँ से मिलता है, सिट्रस फ्रूट में से मिलता है। सिट्रस फ्रूट कौन से होते हैं, जो भी खट्टे फल हुए, रस वाले फल हुए, जैसे ऑरेंज हो गया, ठीक है, जो भी खट्टे फल हुए, हाँ, और ग्रेप्स हो गया, उससे मिलता है हमको vitamin C, ठीक है। अगर नेक्स्ट आगे हम चलें तो विटामिन डी। विटामिन डी की कमी से क्या हो जाता है, disease हो जाता है, उसको बोलते हैं रिकेट्स। रिकेट्स में क्या होता है, जो हमारी बोन है ना, बोन की डेंसिटी कम हो जाती है। क्या हो जाती है, बोन जो होती है ना वो बहुत कमज़ोर हो जाती हैं, हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती हैं, उसको बोलते हैं रिकेट्स। अब ये बोन कहाँ से, बोन को ठीक करने के लिए विटामिन डी चाहिए, और विटामिन डी हमको कहाँ से मिलेगा, विटामिन डी हमसे मिले, मिलेगा मिल्क से मिलेगा, चीज़ से मिलेगा, एग से मिलेगा, कह सकते हैं जो भी मिल्क वाले प्रोडक्ट होते हैं उससे हमको मिल जाएगा vitamin D. तो ये हमको विटामिन, जितने भी विटामिन हैं ये हमको अपनी प्रॉपर डाइट में लेना चाहिए ताकि हमको कोई भी disease ना हो, और प्रॉपर डाइट लेते रहना चाहिए, हाइजीन देखना चाहिए एकदम सब।